हेलो गाइस, क्या आपको Dream cricket 24 के मल्टीप्लेयर में बैटिंग ट्रिक चाहिए? तो आप लोगों के लिए ये वीडियो परफेक्ट है, क्योंकि आज हम इस वीडियो में बात करने वाले Dream cricket 24 के मल्टीप्लेयर में बैटिंग कैसे करते हैं, बैटिंग ट्रिक के बारे में करने वाले बात। तो वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो कर देना लाइक, चैनल कर देना सब्सक्राइब और फटाफट से चलो वीडियो करते हैं स्टार्ट। यहाँ पे प्ले पे करना है क्लिक, प्ले पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे मल्टीप्लेयर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा दूसरे नंबर पे। तो यहाँ पे क्या करना है आप लोगों को, मल्टीप्लेयर का अगर यहाँ पे चैलेंज मोड खेलना है तो चैलेंज मोड भी खेल सकते हो, लेकिन हमें चैलेंज मोड नहीं, हमें खेलना है मल्टीप्लेयर, ठीक है। तो यहाँ से हम जाएंगे सीधा प्ले पे करेंगे क्लिक, उसके बाद मल्टीप्लेयर में जाएंगे। मल्टीप्लेयर में जाने के बाद यहाँ पे पहला ऑप्शन मिलेगा रैंडम लोगों से खेल सकते हो, क्योंकि वो हमारी पहचान के नहीं होंगे, उनसे आप लोग खेल सकते हो। तो यहाँ पर देखो कुछ इस प्रकार से मल्टीप्लेयर देखा और इसमें रैंकिंग भी आती है, आप लोग अच्छी रैंकिंग करते हो तो आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी बात है। और यहाँ पे प्लेयर भी बहुत सारे अनलॉक करते हो अगर विन करते हो तो। अगर विन कैसे करना है, बैटिंग करोगे तो ही विन कर पाओगे। तो यहाँ से कोई अच्छा मैच मैंने कर दिया प्ले, और प्ले करने के बाद थोड़ा सा टाइम लेगा, अब कोई बंदा ऐड हो चुका है हमारे साथ और देखते हैं ये कितने भी लेवल का बंदा होगा, लेकिन इसको हम देखो किस तरह बैटिंग करते हो और आपको इसी तरह ही बैटिंग करनी है, ठीक है। तो यहाँ से हमारी प्लेइंग इलेवन आ चुकी है सामने, देखो हमारी टीम कितनी परफेक्ट और सामने वाले बंदे की बहुत ही बढ़िया टीम है। तो यहाँ से टॉस हो रहा है, अगर टॉस हम जीते तो फटाफट से करेंगे पहले बैटिंग, तो टॉस हम जीत चुके हैं बिल्कुल, और टॉस जीत के हम करेंगे पहले बल्लेबाजी, ठीक है। फटाफट से बल्लेबाजी करते हैं और आपको स्टेप बाय स्टेप समझाते हैं कि आप लोगों को कौन सी गलती नहीं करनी है उसके कारण से आपकी। अब यहाँ से मैं आपको बताऊंगा कि आपको कौन कौन सी गलती नहीं करनी है जिसके कारण आपकी बहुत ही अच्छी बैटिंग हो। तो मेरे पास सूर्य कुमार यादव हैं, जो कि आपके पास ऐसे अगर सूर्य कुमार यादव नहीं कोई और प्लेयर होगा तो अच्छे लेवल का होगा तो ये बैटिंग कर पाएगा। सबसे पहले आप लोग क्या गलती करते हो वो मैं दिखाता हूँ। यहाँ से पहली गेंद पे आप लोगों को दिखाता हूँ, क्योंकि भले सूर्य कुमार यादव हो लेकिन आप लोग ये गलती करोगे तो बड़ा शॉट नहीं मार पाओगे। सबसे पहले आप लोगों को ये चीज़ समझना बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पे पहली गेंद करने वाले हैं फजल हक फारूकी। तो फजल हक फारूकी आप लोगों को पता है कितने अच्छे गेंदबाज है, लेकिन ये वाली देखो यहाँ पर आप लोग से अगर फील्ड को टारगेट करते हो कि यहाँ पे फील्डर नहीं है, गैप में धकेला तो चार या छः हो जाएंगे। तो ये वाली गलती आप लोगों को बिल्कुल नहीं करनी है। आप लोगों को अगर Dream cricket 24 का मल्टीप्लेयर खेलते हो तो आप लोगों को फील्डर बिल्कुल देखना नहीं है, जहाँ फील्डर है वहाँ पे आप लोग चैलेंज करके शॉट मार सकते हो। तो यहाँ पर देखो अब मैं जो शॉट मारने वाला वो अब जो फील्डर है फील्डर को चैलेंज करके शॉट मारने वाला हूँ। उस शॉट में क्या होता है कि वहाँ पे आप लोगों को बहुत ही अच्छे शॉट लगते हैं। देखो यहाँ पे फील्डर मौजूद है, लेकिन मैंने वहीं पे फील्डर को टारगेट किया और फील्डर से थोड़ी सी दूर और छः हो गए। अगर यहाँ पे फील्डर नीचे होता फिर भी छः हो जाते। तो सबसे पहले आप लोग ये गलती करते हो कि जहाँ पे फील्ड नहीं होती है वहाँ पे आप बड़ा शॉट खेलने की कोशिश करते हो, तो ये वाली गलती आपको सबसे पहले नहीं करनी। और दूसरी गलती आप लोग क्या करते हो कि आप लोग बहुत जल्द बैट घुमा देते हो, तो बैट जल्दी नहीं करना। अगर यहाँ पे अच्छी टाइमिंग नहीं होगी तो आप लोग बड़ा शॉट कैसे मार पाओगे, आप लोग समझ ही सकते हो। अब देखो यहाँ पे जैसे दो सिक्स मैंने लगाया उसके बाद ये बंदा आ चुका है। अब ये बंदा दबाव में, और देखो यहाँ पे आप फील्ड चेंज कर दी और इस फील्ड के हिसाब से देखो भाई जहाँ आप चाहो वहाँ मार सकते हो, क्योंकि बाहर कोई फील्डर नहीं, सारे के सर्कल के अंदर है। तो यहाँ से बेहद ही अच्छा शॉट लगा और छः। तो यहाँ पर देखो अब मैंने गलती नहीं की तो तीन कंटिन्यू सिक्स लगा दी और चौथा भी कंटिन्यू सिक्स लगाकर आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। देखो यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं जो कि क्या गलती करते हैं वो सबसे पहले आप लोग समझो, ठीक है। क्या करते हैं कि बैट या तो फिर लेट गए घुमाते या फिर बैट है जो कि वो जल्दबाजी कर देते, तो ऐसी नहीं करना। आप लोगों को देखना कि परफेक्ट टाइमिंग किस टाइम और किस गेंदबाज के सामने किस टाइम पे हो रही है, तो वो चीज़ एक आपको याद रखना है। और उसके बाद देखो यहाँ पर अगर थोड़ा सा लेट मैंने कर दिया इस, तो इस तरह से आप लोग अगर थोड़ा सा लेट करोगे तो भी शॉट नहीं मार पाओगे। तो आप लोगों को सबसे पहले ये ध्यान रखना, अगर आपके पास फजल हक फारूकी आता है तो गेंदबाजी करना, तो आप लोगों को याद होना चाहिए पहले से जो मैच खेलते हो उसमें याद होना चाहिए कि फजल हक फारूकी को किस टाइम शॉट मारना। तो यहाँ पर देखो अब स्पिनर आया, लेकिन मैंने यहाँ से क्या किया, थोड़ा सा लेट कर दिया तो शॉट अच्छा नहीं हुआ टाइमिंग, ठीक है। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ टाइमिंग कैसे करते हैं इस स्पिनर के सामने। तो देखो स्पिनर का मुझे यहाँ पे पता है कि ये स्पिनर कैसी गेंदबाजी करता है। तो अब देखो मैं अब इसको जो सिक्स लगाने वाला वो बहुत ही टाइम दे के उसके बाद सिक्स लगाया और लग गए छः। अब एक और कंटिन्यू इसको छः मार के दिखाता हूँ आप लोगों को। ये पैर पे गेंद फेंकेगा तो आप लोगों को क्या करना है कि यहाँ पे टाइम देना है गेंद को, गेंद को आने दो। स्पिनर की गेंद को जैसे ही बैट्समैन के पास आती है उसके बाद शॉट मारो। और स्पिनर के लिए आपको लोगों को यही चीज़ करनी है कि आप लोग आने दो गेंद को, जैसे गेंद आती है पास में उसके बाद शॉट घुमाओ। अगर तेज गेंदबाज है तो थोड़ा सा जल्दी शॉट घुमाओ ताकि अच्छे तरीके से शॉट लग जाए। यहाँ पे देखो रिवर्स स्वीप कर दिया। अगर ऐसी गेंद खराब डालोगे तो ज़रूरी नहीं भाई आपको सिक्स ही लगाना, आप यहाँ पे फोर भी लगा सकते हो, उसके साथ साथ स्कोर बोर्ड को अच्छे तरीके से चला सकते हो, उसके बाद अच्छी तरह से गेंदबाजी कर सकते हो। उसके बाद अगर आपको मल्टीप्लेयर में मैच विन करने तो आप लोगों को क्या मैं यही बताऊंगा कि आप लोगों को पहले करना है बैटिंग, पहले आप लोग गेंदबाजी कभी भी नहीं करना गाइस। अगर पहले गेंदबाजी करोगे फिर ज़्यादा रन पड़ जाएंगे तो आप लोग उसके बाद एक गेंद भी आपकी डॉट होगी तो आप लोगों को दबाव बढ़ता रहेगा। इसलिए आप लोगों को क्या करना, पहले बल्लेबाजी कर दो, टारगेट सेट कर दो मेरी तरह, उसके बाद आप लोग गेंदबाजी करो। तो मैंने देखो यहाँ पे तिरपन रन का टारगेट चौपन का कर दिया से यहाँ पे, तो बहुत ही अच्छा टारगेट किया। तो आप लोग भी इसी तरह से करो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।